अभी हम आ चुके हैं लख्णव में और सामने आपको इकाना स्टेडियम का स्टांदार नजारा देखने को मिल रहा होगा तो मैं आपको न काफी करीब से इकाना स्टेडियम का नजारा दिखाने वाला हूँ तो आप लोग लाज्ट तक इस वेडियो में बने रहेगा और ये है गुम्ती नगर का पूरा स्तांडार नजारा जहां पर बड़ी बड़ी बिल्डिंगे हैं और इस इकाना स्टेडियम में पच्चास हजा लोग की बैठने की बेवस्था है और यह भारत का पास्वा सबसे बड़ा अंतराश्टी क्रिकेट इस्टेडियम भी है 2018 में भारत के दसमें प्रथान मंत्री अटल विहारी वाजपेई के सम्मान में इस्टेडियम का नाम बदल दिया गया है पहले इसका नाम इकाना स्टेडियम हुआ करता था लेकिन अब इसका नाम अटल विहारी वाजपेई स्टेडियम के नाम से इसे लोग जानते हैं और यह है यहां का हाईवे जहां पर अभी हम गुजर रहे हैं आपको दिख रहा होगा बगल में बड़ी-बड़ी लाइटे लगाई गई है और ये इकाना स्टेडियम 72 एकड में फैला हुआ है इसके अलावा सरकार ने रियल इस्टेट के लिए छाचट अत्रिक्त एकड जमीन भी इसे प्रदान की है और इस स्टेडियम को क्रिकेट इस्टेडियम को 360 करोड के बजट से बनाया गया है ये देखे उपर जाने के लिए स्टेडियम बनाई गई है और किस तरह से इसके डियाइनिंग की गई है किस तरह से उपर से इसको कलर किया गया है आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर इंटरनेशनल क्रिकेट भी अब होने लगे है और इस सबसे खुबचूरत और सबसे बड़ा मॉल जिसका नाम है फिनिक्स प्लैसियो जहां पर लोग हमेशा गोमने के लिए सौफिंग के लिए आते रहते हैं और यह है इताना इस्टेडियम और यह पीछे का नजारा और इसके सामने ही यह प्लैसियो जो मॉल है आप लोग बड़ेगा और यह गोमती नगर का पूरा इलाका है मैं आपको यहां का पूरा नजारा दिखा रहा हूं भाई देखो कितना बड़ा मॉल है एकदम किनारे से लेके लास्ट छोर तक इसको बनाया गया है ट्रेंड से बीबी पैंटालूम्स मैक्स यहां पर सारे ब्रैंड व और हमेशा ना हाचारों लोग की भीड लगी रहती है तो यही यह भाई इकाना स्टेडियम और फिनिक्स प्लैसियो जो लक्नाव का सबसे खुब्सूरत मॉल भी है और इसके आगे बहुत ही बड़ी बड़ी बिल्लीने भी बननी सुरू हो गई है जल्दी मिलते हैं नए ब